जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, पुत्रदा एकादशी पुत्र को देने वाली मानी गई है। साल में दो बार पुत्रदा एकादशी आती है, एक पूस मास में और एक सावन मास में। सावन मास में पड़ने वाली पुत्रदा एकादशी का बहुत अधिक महत्व बताया गया है। ये वंश की वृद्धि करने वाली मानी गई है। जिन भी दंपतियों को संतान की, पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है तो इस दिन उपाय अवश्य करना चाहिए। दोस्तों, एक छोटा सा उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, जिसके करने से निश्चित ही आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सावन मास में पड़ने वाली पुत्रदा एकादशी का बहुत अधिक महत्व बताया गया है और इस दिन बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग भी बनने जा रहा है। इस दिन आपको देखिए भगवान शंकर का पूरे विधि विधान से पूजन तो अवश्य करना है। साथ ही दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको घर से दो वस्तु अवश्य लेके जानी है। एक गाय का घी ले जाना है और आपको एक आटे का चौमुखा दीपक बनाना है और भगवान शंकर को भोग लगाने के लिए आपको खीर अवश्य बनानी है। आप व्रत की खीर बना सकते हैं, चावलों की खीर बना सकते हैं, आप अपनी इच्छा अनुसार खीर अवश्य बनाकर ले जाएं और इस दिन भगवान शंकर का पूरे विधि विधान से पूजन अवश्य करें। और साथ ही आपको आखिर में shivling पर घी से अभिषेक करना है, ओम नमः शिवाय कहते हुए। अगर गाय का घी हो तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो आप कोई सा भी घी ले जाएं और एक कटोरी में घी ले जाकर आखिर में पूजा करने के बाद यानी जल चढ़ाने के बाद आपको लास्ट में घी से ओम नमः शिवाय कहते हुए shivling पर अवश्य ही अर्पित करना है। साथ ही आपको खीर का भोग भी अवश्य लगाना है। दोस्तों, पूजा करने के बाद आपको shivling से दो बेल पत्र अवश्य ही उठा लेने हैं, चाहे वो आपके चढ़े हो चाहे किसी के भी चढ़े हो। और आपको शिव मंदिर की चौखट पर वहां पर आपको चौमुखा दीपक अवश्य ही जलाना है। भगवान शंकर से अपनी प्रार्थना तो अवश्य करें, उसके बाद पूजा करने के बाद आपको जो मंदिर की जो चौखट होती है दरवाजे पर, वहां पर आपको एक दीपक अवश्य ही जलाना है। चौमुखा जो दीपक आप ले गए उसको जलाएं और वहीं पर बैठकर आपको एक बेल पत्र वहीं पर चबा चबा कर बैठकर ग्रहण कर लेना है। और दूसरा जो बेल पत्र है आपको अपने हस्बैंड को खिला देना है। देखना बहुत ही शीघ्र आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। जो खीर का आपने भगवान शंकर को, माता पार्वती को भोग लगाया है, उसमें से आपको थोड़ा सा प्रसाद अवश्य ही ग्रहण कर लेना है और थोड़ा सा प्रसाद आपको अपने पति को भी खिला देना है। भगवान शंकर की कृपा से आपको निश्चित ही मन वांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, इस दिन बहुत ही अद्भुत योग बना हुआ है। राशियों पर भी इसका प्रभाव बहुत ही श्रेष्ठ रहने वाला है, जिसकी जानकारी हम अगले वीडियो में डालेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।